हलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे ओनलाइन चनल आराध्या आरेस एकेड़ी में दोस्तों आरपेसी फ़स्ट ग्रेड के लिए स्कुल मेनेजमेंट की टोपिक वाइज मेटोपूर्ण प्रेशनों की सिरीज स्टार्ट की गई थी जिसमें दोस्तों अपनी आठ क्लास है वो कंपलीट हो चुकी है और आठ चेप्टर भी ठीक है आज अपना नुवा नंबर का चेप्टर है बाली का सिक्षा फाउन्डेशन ठीक है तो दोस्तों अगर आपने अगर पिछली अगर क्लासे नहीं देखी है तो आप अले लिस्ट वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें तो जलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास बाली का सिक्षा फाउन्डेशन की सासी परिशद के अध्यक्स कोन होता है बाली का सिक्षा फाउन्डेशन की सासी परिशद के अध्यक्स कोन होता है दोस्तों चार ओप्शन आप आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्यूशन है इसमें देखो बाली का शिक्षा फाउंडेशन की इस्तापना कब वै कहां की गई दोस्तों आपके सामने चार ओप्षन है जल्दी से दोस्तों इसका उत्तर सोचलो क्या होगा दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तीस मार्च गुनी सो पिचान में जैपूर ए नंबर का ओप्षन इसके अंदर राइट आंसर हो जाएगा बाली का सिक्षा फाउंडेशन की स्तापना 30 मार्स 1905 में जेपूर में की गई थी तीन अमबर प्रेस ने बाली का सिक्षा फाउंडेशन की कारे कारी परीशत का सबापती कोन होता है बाली का सिक्षा फाउंडेशन की कारे कारी परीशत का सबापती कोन होता है तो दोस्तो चार उप्षन आपके पास में है जल्दी से इसका उतर सोच लो तो दोस्तो कारी-कारी प्रिशद का जो सभापती है वो मुख्य सची होता है D नमबर का उप्षन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्विशन है चार नमबर प्रिशन इसमें देखो बाली का शिक्षा फाउंडेशन की योजना नहीं है बाली का शिक्षा फाउंडेशन की योजना दोस्तो कौन सी नहीं है चार उप्षन आपके पास में है गारगी प्रुषकार, मुख्य मंत्री, हमारी बेटिया पदमाक्सी योजना, साइकल वित्रन योजना, कौन सी योजना है, वो पाली के सिक्सा फाउंडेशन की योजना नहीं है तो दोस्तों, चार हो आपके पास में है, जल्दी से दोस्तों इसका राइट अंसर क्या होगा, वो है साइकल वित्रण योजना डी नमबर का ओप्षन इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो देखो गारगी पुरुषकार योजना है ये कभी स्टार्ट किया गया था तो ये किया गया था गुनिस सो ठ्याणमे में मुख्यमंत्री हमारी बेटी योजना है ये दोस्तो कभी योजना प्रारम की गयी थी तो 2015-16 के अंदर ये योजना इस्टार्ट की गयी थी 2015-16 के अंदर और पद्माक्सी योजना है ये दोस्तो 2017-18 के अंदर इस्टार्ट की गयी थी 2017-18 के अंदर पद्माक्सी योजना और दोस्तो इसके अलावा देखो गार की पुरुसकार योजना तो 98 में स्टार्ट की गई थी आपकी बेटी योजना आपकी बेटी योजना दोस्तो 2004-05 में की गई थी इंद्रा पिरेद इसनी पुरुसकार योजना है ये 2010-11 में बालिकाओं के लिए विदेश में सनाता की स्टार्ट की सिक्ष्या सुविदा योजना है ये 2010-11 में की गई थी आगे चलते हैं तो इसमें देखो पांच नमबर प्रेस्ट है वर्तमान में मुख्य मंत्री हमारी बेटी योजना में कितनी बालिकाओं को पुरुषकार दिया जाएगा तो दोस्तो इसका उत्तर क्या होगा 66 बालिकाओं को 99 बालिकाओं को 132 बालिकाओं को या एनिस्षित जल्दी से दोस्तो इसका उत्तर सोचलो क्या होगा इसका उत्तर तो दोस्तो इसका उत्तर होगा 132 बालिकाओं को दोस्तों ये पुरुषकार दिया जाएगा ठीक है इसके अंदर दोस्तों देखो मा आपको बता दिता हूँ मुख्य मंत्री हमारी बेटी योजना है वो क्या है तो राजकिये विद्यालियों में अध्यनरत राजस्तान माद्यमिक सिक्षा बोड की सेकेंडरी प्रिक्षा में परतेग जिले की दो मेदावी चात्रों को वितिये वर्ष 2015-16 की वितिये साहता 2015-16 से दोस्तों वितिये साहता उपलब्द कराई जाएगी और इसके बाद सेकेंडरी बोड में एक BPL परिवार की परतेग जिले की पर्थम इस्तान प्राप्त मेदावी चात्रों को इसमें सामिल किया गया है तथा दोस्तो 2018 गुनिस में दस्वी बोर्ड परिक्षा में परतेग जिले में पर्थम इस्थान प्राप्त एक अनात बालिकाओं को भी इसमें सामिल किया गया है ठीक है इसे परकार दोस्तो 66 प्लस 33 प्लस 33 यानिके 132 बालिकाओं को यह पुरुसकार दिया जाएगा सी नमबर का उप्सन इसमें राइट आंसर शिक्स नमबर प्लस ने कक्षा बारवी में 75 प्रतिसद से अधिक अंक प्राप्त करने वालिकाओं को प्रोच साहन की एक मुस्त कितनी रासी मिलती है अगर बारवी कलास में दोस्तों 75% से अधिक अंक कोई बाली का अगर लाती है तो उसको दोस्तों एक मुस्त कितनी रासी मिलती है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा देखो इसके अंदर 5000 पर मिलते हैं डी नमबर का उप्षन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट इस साथ नमबर प्रेस ने निसुल के साइकल वित्रन योजना किस वर्स प्रारंब हुई निसुल के साइकल वित्रन योजना किस वर्स प्रारंब हुई तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा वो है चारा option आपके पास में है 20078 में प्रारंभ हुई थी दोस्तो निसुलक साइकल वितरन योजना A number का option इसमें right answer next ग्रामिन बालिकाओं के लिए ट्रांसपोर्ट वाउचर योजना किस वर्स में लागू की गई ग्रामिन बालिकाओं के लिए ट्रांसपोर्ट वाउचर योजना किस वर्स में लागू की गई दोस्तो चार option आपके पास में है ट्रांसपोर्ट वाउचर योजना कब इस्टार्ट की गई थी देखो चार option है जल्दी से इसका उत्तर सोचलो क्या होगा मन में तो दोस्तो ट्रांसपोर्ट वाउचर योजना है ये दोजार साथ आठ में प्रारम हुई थी ए नमबर का option इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट नाइन नमबर प्रेस्ट में इसमें देखो आपकी बेटी योजना के तहत कक्षा 9-12 में छात्र अध्यनरत बालिकाओं को परतिवर्श राशी दी जाती है आपकी बेटी योजना के तहत कक्षा 9-12 में छात्र अध्यनरत बालिकाओं को परतिवर्श कितनी राशी दी जाती है तो राइट आंसर हो जाएगा इसका दोस्तो कितनी राशी दी जाती है 1500 रुपए डी नमबर का उप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट आगे चलते हैं दस नमबर प्रेस्टन इसमें देखो गारगी पुरुसकार योजना में कितनी राशी दी जाती है तो दोस्तो गारगी पुरुसकार योजना के अंदर कितनी राशी दी जाती है यह आपको बताना है 2000, 3000, 6000, 4000 तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गारगी पुरुसकार योजना में 6000 के राशी दी जाती है इसके अंदर डी नमबर का उप्षन इसमें राइट आंसर ग्यारा नमबर प्रेस ने पदमाक्सी पुरुषकार योजना को प्राराम्ब किस योजना को बंद करके किया गया पदमाक्सी पुरुषकार योजना को प्राराम्ब किस योजना को बंद करके किया गया तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा देखो चारो उप्षन आपके पास में है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है इंद्रा पिर्यदर्षनी योजना को बदल कर दोस्तो पद्माक्षी पुरुष योजना कर दिया गया था देखो इंद्रा पिर्यदर्षनी पुरुष कार योजना का नाम परिवर्तन कर पद्माक्षी पुरुष योजना कर दिया प्रारंब वर्ष 2017-18 अब इसके लिए पातरता क्या है तो पातरता देखो कक्षा आठ दस और बारा बोड कक्षाओं में जिला इस्तर पर पर्थम आने वाली बालिकाओं को यह हैं पुरुष्कार दिया जाता है समान अंक आने पर एक से अधिक बालिकाओं को भी है पुरुष्कार दिया जाता है नियून्तम 60% अंक अनिवारिय है, देश विदा क्या है तो इसमें देखो कक्षा आठ की बालिकाओं को 40,000 रुपए कक्षा दस की बालिकाओं को 75,000 रुपए और कक्षा बारवी की बालिकाओं को दोस्तो एक लाक रुपए पलस स्कूटी ठीक है ये तीनु सकायों के लिए है कला सकाय विज्ञान और वानी जे तीनों के लिए दोस R.E.I. का पूरा नाम क्या है तो दोस्तो R.E.I. का जो पूरा नाम है वो है राजस्तान एजुकेशन इस्टेटिव याद रखना राजस्तान एजुकेशन इस्टेटिव ये दोस्तो इसका पूरा नाम है A नमबर का उप्शन इसमें राजस्तान शिक्षा पहल की शुरुवात राजस्तान में कब हुई तो दोस्तो राजस्तान में राजस्तान में राजस्तान शिक्षा पहल की योजना की शुरुवात है वो राजस्तान में कब हुई थी तो दोस्तो राजस्तान में राजस्तान में राजस्तान में राजस्ता राजस्तान सिक्षा पहल की नोडल एजेंसी किसे बनाया गया राजस्तान में राजस्तान सिक्षा पहल की नोडल एजेंसी है वो दोस्तों किसे बनाया गया है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों इसके अंदर राजस्तान प्रारंविक शिक्षा परिश है राजस्तान सिक्षा पहल के मुख्य सयोगी नहीं है तो दोस्तो कोन नहीं है इसके मुख्य सयोगी चार उप्सन आपके पास में है जल्दी से दोस्तो इसका उत्तर सोच लो क्या होगा तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा FEGG ये दोस्तो इसकी मुख्य सहयोगी नहीं है दोस्तो आपको कमेंट में ये बताना है कि FEGG का फुल फोरम क्या है ठीक है कमेंट में बताना है ये next है राजस्तान शिक्षा पहल का मुख्य उद्दे से नहीं है राजस्तान शिक्षा पहल का दोस्तो मुख्य उद्दे से कौन सा नहीं है वो अपने को इसमें बताना है दोस्तो देखो मैं राजस्तान शिक्षा पहल यानि कि R.E.I. के जो उद्दे से क्या क्या है वो मैं आपको इसमें बता देता हूँ पहले तो देखो उद्दे से हैं विशेश आवशक्ता वाले बालक बालिकाओं हेतु गुनात्मक वैस समावेशी सिक्षा के अवसर जुटाना दूसरा है शिक्षा से वंचित बालक बालिकाओं की सिक्षा की मुख्यदारा से जोडने हेतु प्रियास करना तीसरा है बालिकाओं के लिए प्रारंबिक इस्कूली सिक्ष्या का सारजुनी की करण चोथा है विश्व इस्तरिय प्रोजगी की से सेक्षिक सबलिकरण पांचवा है कंप्यूटर साख सर्ता छटा है पब्लिक प्राइवेट से बागिता का नया नवाचार आठवा है पोश्टिक बोजन नवा है स्वच्था एवं स्वास्था वर्दन हेतु पेजल दसवा है आदुनिक सोचाले युक्त स्विदाउं द्वारा बच्चों का संपूर्ण विकास तो दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर कौन सा उद्दे से इसमें नहीं है पर नबर प्रेस न देखो र ई आई की अधिकरत वेबसाइट www.rei.org.in है वन वर्ड साउथ एसिया के सहयोग से कब लौंच की तो दोस्तों वन वर्ड साउथ एसिया के सहयोग से ये लौंच कब की थी ये वेबसाइट तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों जल्दी से इसका राइट आंसर सोच लो क्या होगा तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है फरवरी 2009 C नमबर का ओप्शन इसमें राइट आंसर नेक्स्ट है अठारा नमबर प्रेस्ट है इसमें देखो राजस्तान सिक्षा पहल के कारियों की कितनी धराए हैं तो दोस्तो एक, दो, तीन, चार इनमें से कौन सा राइट आंसर हो जाएगा इसका इसमें देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दो, कितनी धराए हैं, दो, देखो राजस्तान में सर्वसिक्ष अभियान के लक्षियों की पूर्ति करना, अर्थार्त, सिक्षण के बुनियादी डांचे और प्रनाली में सुदार करना, आर, ई, आई, की दो कारिये धर आए हैं, कौन कौन सी है, तो, इनफोर्मेशन, कम्यूनिकेशन, टेकनोलोजी, इस्ट्रीम, ठीक है, और दूसरी है, नोन इनफोर्मेशन, कम्यूनिकेशन, टेकनोलोजी, इस्ट्रीम, तो, इसका राइट आंसर क्या जाएगा, बी नंबर का उप्शन, तो, दोस्तों, यह को शेर करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में जै हिंद जै भारत